हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। तो दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे importantquestions of operationalresearch। दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको फाइनल टच भी बताऊंगी, लेटेस्ट 2023 की डीपीटी के बारे में भी बताऊंगी कि आपको वो कहाँ से मिलेगी, फाइनल टच कहाँ से मिलेगा, और, अ, लास्ट थिंग कि आपको importantquestions के बारे में हम लोग वीडियो में डिस्कशन करेंगे, क्योंकि आप लोगों के मोस्टली बच्चों के पास बुक्स हैं। ओआर की बुक्स है मेरे पास एक operationalresearch की, के के चावला की बुक है, कल्याणी पब्लिशर की। सो, अगर आप लोगों के पास भी सेम बुक होगी तो हम लोगों का बहुत हद तक मटेरियल मैच हो जाएगा कि importantquestions क्या करेंगे। ठीक है, सबसे पहले वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगी कि हम लोगों के पास जो ये आप लोग देख सकते हैं मेरी बुक का इंडेक्स पेज है। सो मेरे पास जो बुक अवेलेबल है, आप लोग भी अपनी बुक्स को इससे मैच कर सकती हैं कि एग्जैक्ट आपके पास भी यही चीज़ है या कुछ डिफरेंट चीज़ आपके पास अवेलेबल है, ताकि हमें आइडिया लग सके कि आप लोग, अब देखो जिन बच्चों ने तो थ्योरी करने का सोच रखा है कि हमने ओआर की थ्योरी ही करनी है, उन बच्चों को मेरी एक सलाह है। 2022 में मैंने पेपर दिए हैं फाइनल ईयर के, ठीक है, और मैं आपको एक चीज़ गारंटी के साथ बोल सकती हूँ, 2022 में एक भी क्वेश्चन थ्योरी का नहीं आया है। 2022 का क्वेश्चन पेपर आप लोग उठाकर देख लीजिए, एक भी क्वेश्चन थ्योरी का नहीं है। बाद में मत बोलना पेपर हमारा अच्छा नहीं गया, पेपर में जो हमने सोचा वो नहीं आया, क्योंकि थ्योरी पेपर में नहीं आती है, और आएगी भी तो 80% पेपर तो आपका प्रैक्टिकल बेस होगा, ये मेरी कंफर्म्ड है कि 20% आपको थ्योरी दिख जाएगी, जिससे आप लोग पास नहीं हो सकते किसी भी हालत में। तो प्रैक्टिकल तो आपको मस्ट है, करने ही पड़ेंगे, ठीक है। बाकी अगर कुछ बच्चे फिर भी थ्योरी करना चाहते हैं तो मैं आपको ऑब्वियसली डीपीटी दिखाने वाली हूँ वीडियो में, और साथ में फाइनल टच भी देखेंगे। तो आपको जिनको करनी है कर सकते हैं, बट मेरी तरफ से थ्योरी के लिए बिग नो है, क्योंकि इसकी थ्योरी लास्ट ईयर में के पेपर के बाद तो कंफर्म्ड है कि कोई भी बच्चा ना करे। अब जो चैप्टर्स मैंने किए थे खुद इस बुक के, चैप्टर नंबर फर्स्ट मैंने नहीं किया था, सेकंड और सेकंड करेंगे, बट सेकंड में से क्वेश्चंस 5 मार्क्स के निकलेंगे, पर जो थर्ड चैप्टर है वो बेस है सेकंड पे। जब तक आप लोग सेकंड नहीं करोगे तब तक आपका थर्ड चैप्टर नहीं क्लियर होगा, तो सेकंड आपको करना ही पड़ेगा, चाहे वो 5 मार्क्स में भी आए, उसी से आपके 15 मार्क्स के क्वेश्चन भी निकलेंगे। सेकंड थर्ड चैप्टर मुझे बहुत ईजी लगता था। आफ्टर that जो है सिंप्लेक्स चैप्टर है वो मैंने स्किप किया था, क्योंकि मेरे को ये था कि मेरे ऑप्शन में निकल जाएंगे, पर अगर आप में से किसी ने सिंप्लेक्स कर रखा है तो वो लोग उसको लेके चलेंगे जिन्होंने सिंप्लेक्स करा है, क्योंकि ये जब फिफ्थ नंबर चैप्टर है ना, simplex method involving concept of artificial, ये वाले में से 15 मार्क्स का क्वेश्चन पक्का आएगा।
मुझे ये था कि मेरा चॉइस में निकल जाएगा क्योंकि मेरा ट्रांसपोर्टेशन और असाइनमेंट कंप्लीट था, ठीक है। बट अगर किसी ने ट्रांसपोर्टेशन या असाइनमेंट में से कोई भी एक चैप्टर या एलपीपी नहीं किया है तो वो लोग सिंप्लेक्स कर सकते हैं अगर उनको इजी लगता है तो। मुझे सिंप्लेक्स टफ लगता था इसलिए मैंने स्किप करा। मैंने चैप्टर करे थे सेकंड, थर्ड, सेवन्थ और एट्थ, आपकी स्क्रीन पे हैं, ठीक है। इन चारों के मैंने अच्छे से किया था और इन्हीं में से पेपर में क्वेश्चन चार के चार आए थे। एक सिंप्लेक्स का आया था, आई थिंक इनमें से एक का नहीं आया था, या असाइनमेंट या ट्रांसपोर्टेशन में से एक हुआ था। चार क्वेश्चंस पेपर में आए थे और मेरे दो आराम से निकल गए थे। और जो यूनिट टू है उसका सबसे ज़्यादा फोकस आपका किस चैप्टर पे होना चाहिए, रिप्लेसमेंट और गेम थ्योरी। इन दोनों के प्रैक्टिकल भी आते हैं और अगर थ्योरी आनी हुई तो इन्हीं में से आती है, ठीक है। तो अगर प्रैक्टिकल वालों के लिए मेरी कंफर्मेशन है कि आपको यही दो चैप्टर्स करने हैं, कृपया करके डिसीजन और सिमुलेशन को बाद में हाथ लगाना, पहले ये दो चैप्टर पक्के यहाँ से करो और ये चार चैप्टर ऊपर वाले। अगर किसी को सिंप्लेक्स ईजी लगता है तो मैं बार बार कह रही हूँ वो कर सकता है क्योंकि इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बट मैंने इंपॉर्टेंट वाले चार कर लिए थे तो ये वाला ऑप्शन में ऑब्वियसली निकल जाना था, इसलिए मैंने स्किप करा, ठीक है। वैसे इन पांचों में से प्रैक्टिकल बनता है, आपको दिख रहा है लिखा हुआ है। एलपीपी भी जो थर्ड वाला चैप्टर है, उसके अलावा फिफ्थ चैप्टर, सेवन्थ और एट्थ, इन चारों में से एक एक प्रैक्टिकल पक्का दिखता है पेपर में, ठीक है। अब बात करते हैं, हम लोगों ने ये बात तो कर ली कि आ, हमने कौन कौन से चैप्टर्स करने हैं। अब ये मेरे पास है एक फाइनल टच, ज़्यादा लेटेस्ट नहीं है ये फाइनल टच, ठीक है। जो इंफॉर्मेशन जहाँ से जितना डाटा अवेलेबल हुआ मैंने आपके लिए अरेंज किया है, सो ट्राई कीजिएगा। इसी में थोड़ा सा आपको करना है एडजस्ट, कुछ ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा। और कुछ लेटेस्ट क्वेश्चंस के हो सकता है आपको सोल्यूशंस ना मिले, सो आपको अपनी बुक्स का सहारा थोड़ा सा लेना है वहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको थ्योरी का मैटर भी मिल जाएगा, आपका सब कुछ मिल जाएगा। मैं आपको यहाँ पे कुछ नहीं बताऊंगी, ये फाइनल टच मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगी कि आपको कहाँ पे मिलेगा। अब आपके साथ डिस्कस करनी है मुझे जो है वो आपकी लेटेस्ट डीपीटी 2023 तक की। तो ये डीपीटी के कुछ चैप्टर्स हैं, ठीक है। इसमें से मैं सजेस्ट करूंगी फर्स्ट आप लोग सेकंड चैप्टर करें, सेकंड के बाद आप लोग ट्रांसपोर्टेशन और असाइनमेंट को पक्का करें, ये तीन हो जाएं, उसके बाद सिंप्लेक्स वाले को हाथ लगाएं क्योंकि थोड़ा सा वो टफ है, ठीक है। और नीचे रिप्लेसमेंट और गेम थ्योरी पक्का करना है, ठीक है जी। चार पाँच छः चैप्टर्स बता रही हूँ। अब ये डीपीटी है लेटेस्ट, जैसे कि मैंने बताया, मेरी नहीं है, किसी स्टूडेंट ने मुझे दी है, सो आपकी हेल्प हो जाएगी डीपीटी क्योंकि लेटेस्ट है। आप लोग देख सकते हैं फर्स्ट चैप्टर के क्वेश्चंस, सो 2021 तक जो भी थ्योरी के क्वेश्चंस आए हैं आपको दिख रहे हैं लेटेस्ट, तो आप लोग स्क्रीनशॉट्स ले सकते हैं। अदरवाइज आपको डीपीटी फाइनल टच एवरीथिंग जो है वो मेरे TELEGRAM पे मैं प्रोवाइड करने वाली हूँ, तो आपको मेरा TELEGRAM का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डालूंगी, आप लोग वहाँ पे ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे बहुत सारे सिक्स एम के बच्चे हैं जो आपकी हेल्प भी करेंगे और जिनकी आपको भी हेल्प करने का मौका मिलेगा, क्योंकि वहाँ पे exam से एक दिन पहले ऐसे डिस्कशन होती है जिस बच्चे को क्वेश्चन में दिक्कत आती है वो अपना क्वेश्चन ग्रुप में डालता है और जिन बच्चों को वो चैप्टर आता होता है वो बच्चे उस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। इससे क्या होता है, एक तरह से आपकी exam से पहले प्री प्रिपरेशन हो जाती है, आप लोग क्वेश्चंस को बिना चीटिंग के सॉल्व करके देखते हो और दूसरे बंदे की हेल्प भी हो जाती है। सो आप लोग उस ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, 800 प्लस मेंबर्स हैं वहाँ पे। सो बहुत सारे बच्चे हैं जो आप लोगों की वहाँ पे हेल्प करेंगे। सो आफ्टर that देखिए सेकेंड चैप्टर है फॉर्मुलेशन एंड ग्राफिक मेथड। इसके क्वेश्चन जैसे मैंने बोला कि आएंगे तो आएंगे ही आएंगे। देखो 2020 में पेपर में क्वेश्चन दिख रहे हैं आपको, 2021 में भी हैं। ये पंज-, अ, ऊपर दूसरी यूनिवर्सिटी है, ये पंजाब यूनिवर्सिटी का देखते हैं। चलो थ्योरी देख लो, 2016 के बाद नहीं आई और आई भी है तो 5 मार्क्स में आई है, ठीक है। प्रैक्टिकल क्वेश्चंस दिखाते हैं आपको एलपीपी के नियर बाय। प्रैक्टिकल क्वेश्चंस 18 में गया 20 मार्क्स का पेपर, 20 में गया 20 मार्क्स का, 21 में गया फिर 5 मार्क्स का, 22 में गया 22 में। और ये वाला क्वेश्चन ओल्ड हैंड्स वाला आपकी बुक्स की एग्जाम्पल है, कृपया इसको अच्छे से कीजिएगा, काफ़ी हद तक कह सकती हूँ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी मैं आपको importantquestions भी टिक लगवाऊंगी। उसके बाद ये सिंप्लेक्स वाला है, यहाँ पे गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी का पहले डाटा गिवन है, सो देख लीजिए सब लोग ध्यान से, सारे डाटाज गिवन है। और ये डीपीटी मैं आपको, अ, ड-, TELEGRAM पे प्रोवाइड की हुई है, बच्चों ने वहाँ पे अपलोड करी हुई है ग्रुप में, सो आप लोग वहाँ से पिक कर सकते हैं। इस डीपीटी की पीडीएफ को आसानी से ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। 2021 में थ्योरी का क्वेश्चन देख सकते हो, देखना पूरी डीपीटी में आपको 2022 का कोई थ्योरी का क्वेश्चन नहीं दिखेगा, ये ध्यान देना आप लोग। 2021 की थ्योरी गिवन है, ठीक है। आफ्टर that ये सारे क्वेश्चंस हैं, आप लोग देख सकते हैं। इसका भी सिंप्लेक्स का क्वेश्चन पक्का आता है पेपर में, पर बाकी करोगे तो ये चॉइस में चला जाएगा, इतनी कंफर्मेशन है, क्योंकि थोड़ा सा ये टफ है या मैंने नहीं किया था, मैं ये कह सकती हूँ, क्योंकि मैंने, अ, इतना जोर नहीं दिया था इस चैप्टर पे, ठीक है। आफ्टर that duality इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सो इसकी थ्योरी भी देख लो, 2013 तक आई है। उसके बाद इसके प्रैक्टिकल भी देख लेते हैं ड्यूअलिटी के। सो ड्यूअलिटी, अ, बेसिकली 5 मार्क्स में जाता है, तो अगर किसी को 5 मार्क्स में प्रिपरेशन करनी है तो ड्यूअलिटी को पिक कर सकते हैं। ये सिंप्लेक्स के ऊपर बेस्ड है, तो जिनको सिंप्लेक्स आता है वो इसको कर सकते हैं, अदरवाइज ये चैप्टर नामुमकिन होने वाला है। आफ्टर that हमारा transportation most important chapter Guru Nanak Dev university की यहाँ पे थ्योरी है, देख लीजिए पहले। थ्योरी 5 मार्क्स 1 मार्क्स ऐसे आती है इसकी, सो मत करना गुरु नानक देव वाले इसकी थ्योरी। आफ्टर that इसके प्रैक्टिकल्स आपको दिखा देती हूँ लास्ट ईयर्स के 2020, 2021 एंड गया कितने में है, 12.5 मार्क्स में, तो आप लोग इसको कर सकते हैं। चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है ट्रांसपोर्टेशन वाला। पंजाब यूनिवर्सिटी वाले इसकी थ्योरी देख लो भाई, 2019 में 15 में गई है, आफ्टर उससे पहले, अ, 5 में, और 2022 में थ्योरी का क्वेश्चन इसमें से भी नहीं है, ठीक है। तो देख लो यूनिट 1 का अभी तक कोई क्वेश्चन नहीं मिला हमें थ्योरी में से, और चैप्टर्स खत्म होने वाले हैं यूनिट 1 के, तो आप लोग समझ जाओ कि 2022 में थ्योरी का एक क्वेश्चन नहीं था, तो बच्चे कैसे पास हुए हैं ये तो उन बच्चों से पूछो जिन्होंने थ्योरी अटेम्प्ट करी थी। मैंने thank God practical करे थे। सो 2022 का ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है। आफ्टर that assignment, ये भी इंपॉर्टेंट है।
और गुरु नानक वाले सिर्फ इसकी थ्योरी कर सकते हैं, इसके प्रैक्टिकल्स नहीं है। आफ्टर दैट पंजाब यूनिवर्सिटी वालों के लिए थ्योरी नहीं है, प्रैक्टिकल है, ठीक है। इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस देख लीजिए 2013, 15, ये देखिए 19 के क्वेश्चंस हैं, 20 के क्वेश्चंस हैं, आफ्टर दैट 2022 और 2021 के क्वेश्चंस हैं। सो आप लोग क्वेश्चंस डीपीटी में से आसानी से ले सकते हो। डिसीजन थ्योरी जो चैप्टर है ये थ्योरी बेस ही होता है, इंपॉर्टेंट थ्योरी बेस ही पेपर में आता है। देखो थ्योरी बेस 2021 तक आया, 22 में इसकी भी थ्योरी नहीं आई है। मैंने बताया थ्योरी का एक क्वेश्चन नहीं था जब मैंने पेपर दिया था। तो अगर आपकी बारी भी ये सेम सिचुएशन आई तो आप ही रिस्पॉन्सिबल हो थ्योरी ना करके जाने के लिए। मैं बोल रही हूँ कि थ्योरी मत करो। इसमें भी रिप्लेसमेंट में भी देख सकते हो 2021 में थ्योरी आई, ठीक है। पंजाब यूनिवर्सिटी की भी 21 में थ्योरी है, 22 में थ्योरी नहीं थी। सो, आप लोगों के ऊपर डिपेंड है आपको कौन से चैप्टर्स करने हैं। ये सारी डीपीटी बेसिकली मैं आपको अपने TELEGRAM पे प्रोवाइड करूँगी। गेम थ्योरी के क्वेश्चंस भी हैं इसमें। सो, अब आपको करना क्या है जो मैंने स्टार्टिंग में भी बताया और एक बार फिर रिपीट कर रही हूँ। आपका चैप्टर नंबर टू जो अभी आपको स्क्रीन पे दिख रहा है इसके according chapter number two, chapter number three, chapter number seven, chapter number eight और चैप्टर नंबर टेन और इलेवन, ये पक्के चैप्टर्स होने चाहिए आपके क्लियर। इसके अलावा अगर आप कुछ नहीं भी करोगे तो ईजीली आपके मार्क्स ओ आर के पेपर में सिक्सटी से प्लस ही जाएंगे अगर आप इनके क्वेश्चंस को एज अ, जैसे अगर आपका पूरे क्वेश्चन का आंसर नहीं निकल रहा, ठीक है, क्वेश्चन को आप लोगों ने एज जैसे उसके मैनर में सॉल्व करते हैं वैसे सॉल्व भी पेपर में कर दिया ना, तो स्टेप मार्किंग पक्का होगी। और क्योंकि मैं ये इसलिए बोल पा रही हूँ क्योंकि जब मैंने ओ आर का पेपर दिया था, मेरा ट्रांसपोर्टेशन का एक सम था जिसका मेरा आंसर कुछ और आया था, बाहर निकल के फ्रेंड से डिस्कस किया उनका कुछ और था, तो गलत था क्वेश्चन मेरा। बट जस्ट बिकॉज मैंने उसका फॉर्मेट गलत नहीं किया, उसको मुझे वे तो पता था सम कैसे सॉल्व करना है, तो मैंने वैसे ही किया, तो मुझे उस सम में अच्छे खासे मार्क्स मिले थे। पूरा सही हो तो पंद्रह में से पंद्रह मिल जाते हैं, थोड़ी बहुत मिस्टेक हो तो पंद्रह में से दस, बारह, तेरह ऐसे मिल जाते हैं आराम से नंबर, ठीक है। तो आप लोगों को अगर पूरा आंसर नहीं भी आ रहा सम का, कोई बात नहीं, जितना समझ आ रहा है जैसे समझ आ रहा है उसको अटेम्प्ट करके आओ एटलीस्ट, ठीक है। तो क्वेश्चन बहुत आराम से आपके सिक्सटी प्लस मार्क्स आएंगे ओ आर के पेपर में, इतना कुछ नहीं है, बस ये चैप्टर्स आपको अच्छे से कवर करने हैं जो बोल रही हूँ। और अगर आपको फ़ोन में से पढ़ना, जैसे कि फाइनल टच भी आपका फ़ोन में है, डीपीटी भी आपकी फ़ोन में है, नो प्रॉब्लम, उसको छोड़ दो। आप लोगों के पास आपकी बुक्स है, इन चैप्टर्स की अपनी बुक्स में से जितनी एग्जाम्पल्स हैं सबको देख लो अच्छे से, और अगर कोई आपको टफ लगे तो उसको एक बार सॉल्व करके ज़रूर देखो। और कुछ क्वेश्चंस जैसे कि मैंने पीछे बताया ओल्ड हैंड्स वाले, तो ऐसे कुछ क्वेश्चंस हैं जो आपकी बुक्स की एग्जाम्पल्स हैं, जैसे कि मैं आपको बता भी दूँ, आपका जो पहले तो चैप्टर नंबर थ्री है ना, उसके जितने चैप्टर नंबर थ्री है, उसके जितने भी आपके बैक के क्वेश्चंस हैं, वो सारे आपकी एग्जाम्पल्स हैं। जस्ट लाइक मैं आपको अगर बताऊं, आपका जो क्वेश्चन 2018 में आया था वो आपकी बुक की एग्जाम्पल नंबर 21 है। जो 2017 में आया था वो आपको फाइनल टच में उसका सोल्यूशन मिल जाएगा। जो आपका 2016 में क्वेश्चन आ रखा है exam में, वो आपकी बुक की एटीन्थ एग्जाम्पल हो सकती है। उसके बाद जो सेकंड 2015 में है वो भी आपकी बुक की एटीन्थ एग्जाम्पल्स हो सकती है, ओल्ड हैंड वाली। उसके बाद जो आपके क्वेश्चन 2015 में है वो फाइनल टच में है। जो क्वेश्चन आपको बुक में नहीं मिलेगा वो फाइनल टच में मिल जाएगा, और जो फाइनल टच में नहीं है वो बुक में डेफिनेटली मिल जाएगा। हो सकते हैं कुछ क्वेश्चंस ऐसे हों जो आपको दोनों में ना मिले, सो उन क्वेश्चंस के पीछे हाथ धो के क्यों पढ़ना है, उनको अपने तरीके से सॉल्व करना शुरू करो। जहाँ तक वो क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है इज़ ओके, आगे नहीं जा रहा है छोड़ दो उसको, लीव it, क्या पता वो आए ही ना। उस एक क्वेश्चन के पीछे हाथ धो के पड़ जाएंगे तो बाकी बुक छूट जाएगी, जो हम रिस्क नहीं ले सकते। सो स्किप दैट क्वेश्चन, वहाँ से जहाँ से आपको लग रहा है कि आगे नहीं सॉल्व हो रहा, स्किप दैट. अगर पेपर में आ भी जाए तो जितना निकल रहा है उतना निकाल के छोड़ दो, अच्छे खासे मार्क्स मिल जाएंगे, ठीक है। सो ऐसे ही आपकी जितने भी लास्ट ईयर्स के क्वेश्चंस हैं वो आप ही की बुक की एग्जाम्पल्स हैं। सो अगर आपको फाइनल टच, डीपीटी ये सब दिक्कतें दे रही हैं तो बुक्स की एग्जाम्पल्स अच्छे से करो, ठीक है। आई होप इस वीडियो को बनाने का जो मोटिव था आपके साथ importantquestions के ऊपर डिस्कशन, आई होप आपको वो क्लियर है। बहुत दिनों से डिमांड थी ओ आर की importantquestions लेके आओ, कौन से चैप्टर्स हम लोग करें। सो आई होप अब आपको क्लियर है कि आपको कौन से चैप्टर्स को अच्छे से करना है। मेरी सजेशन है कि ये लीनियर वाला सेकंड चैप्टर, ट्रांसपोर्टेशन और असाइनमेंट रट लो, रट लो। उसके अलावा आपको ये सिंप्लेक्स भी छोड़ दो, फर्स्ट चैप्टर भी छोड़ दो। मैंने नहीं किया था, मैं सीधा बताऊँ, मैंने सिर्फ तीन चैप्टर किए थे, सेकंड वाला, फिफ्थ और सिक्स्थ, ठीक है। सिंप्लेक्स मैंने नहीं किया था, तो आप भी छोड़ सकते हो अगर आपको ट्रांसपोर्टेशन इजी लगे तो। अगर आपको ट्रांसपोर्टेशन टफ लग रहा है सो डेफिनेटली आपको सिंप्लेक्स को हाथ लगाना चाहिए। और नीचे से दो चैप्टर, टोटल फाइव चैप्टर्स मैंने अच्छे से करे थे, ठीक है। आपके ऊपर बेस्ड है आपको कौन सा ईजी लग रहा है, उसी बेसिस पे आप लोग कोई भी फाइव चैप्टर सेलेक्ट कर सकते हो, आराम से पेपर निकल जाएगा। सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी है। इस वीडियो को प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी ये आइडिया लग सके कि कौन से चैप्टर्स को करना है। बाकी करना तो आपने अपना अपना ही है, बट ये है कि उनकी थोड़ी सी हेल्प हो जाएगी और हमें भी थोड़ा सा मोटिवेशन मिलेगा कि हम भी आपके लिए ऐसी और वीडियोस लेके आ सकें। सो मिलेंगे आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।